Hi and hello, this is Ritesh, welcome to Classo. इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं एकदम Basic maths से। ये क्लास वन है और अगर आपको मैथ का ए बी सी डी भी नहीं आता है तो यकीन मानिए गाइस, आपने एकदम सही वीडियो पे क्लिक किया है, एकदम सही चैनल पर आए हैं, ठीक है। मैथ का अगर आपको ए बी सी डी भी नहीं आता है तो एकदम आप स्टार्ट कीजिए जीरो से। इस चैनल में हम लोग एकदम जीरो लेवल से स्टार्ट करने वाले हैं। मैं यह सोच के ये वीडियो बना रहा हूँ कि आपको मैथ का कुछ भी नहीं आता है, ठीक है। एकदम स्टार्टिंग, एकदम जीरो से आप मैथ स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो लगभग थर्टी वीडियोज़, थर्टी क्लास ऐसा होगा, थर्टी वीडियोज़ ऐसा आएगा जो कि आपका पहले बेसिक ठीक करेगा, ठीक है। एकदम हम लोग इसमें एडिशन, मल्टीप्लाई, डिवीज़न, फ्रैक्शन वाला एड, उसके बाद आपको डेसिमल का प्लस करना, माइनस करना, मल्टीप्लाई करना, ठीक है। नंबर्स क्या होता है, नेचुरल नंबर्स क्या होता है, इवन नंबर क्या होता है, मतलब ऐसा एकदम Basic maths, ठीक है। H C F, L C M जो कि आपको नहीं आता हो, जो कि आपने पढ़ा नहीं हो, अगर आपको मैथ से डर लगता है तो ये चैनल आपके लिए एकदम परफेक्ट होने वाला है। आपसे रिक्वेस्ट है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सारे वीडियोस को देखिए, ठीक है। वीडियो आपको डेफिनेटली पसंद आएगा क्योंकि गाइज मैं एकदम बेसिक लेवल से स्टार्ट कर रहा हूँ, यह सोच के कि आपको मैथ कुछ नहीं आता है, ठीक है। और अगर आपको फिर भी कोई डाउट बच जाता है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। और आपका अगर ये सब स्ट्रांग है तो आप वीडियो को स्पीड करके देख सकते हैं, अदरवाइज आप वीडियो को स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग फिर प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस भी सॉल्व करने वाले हैं, SSC का, रेलवे का, बैंकिंग का, कोई भी एग्जाम दे रहे हैं जिसमें मैथमेटिक्स का सेक्शन है तो ट्रस्ट कीजिए गाइस, आपका मैथ का प्रॉब्लम तो सॉल्व हो जाएगा हमेशा के लिए, ठीक है। मैथ में का मैं गारंटी लेता हूँ, आपको मैथ में किसी भी तरह का डर नहीं रहेगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आराम से आप फॉलो करते जाइए जैसे जैसे मैं इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ उस तरह से, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग शुरू करने वाले हैं नंबर से। जैसे आप अगर चाहते हैं आप इंग्लिश पढ़ना तो उसके लिए आपको पहले अल्फ़ाबेट सीखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। पहले ए बी सी डी तो आपको सीखना ही पड़ेगा, तभी आप जो क्या है धीरे धीरे फिर आप और कुछ सीखने के बाद इंग्लिश लैंग्वेज आप सीख सकते हैं। उसी तरह से मैथमेटिक्स में आपको अगर मास्टर बनना है, स्ट्रॉन्ग करना है आपको, तो उसके लिए पहले आपको बेसिक ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अक्सर क्या होता है कि काफ़ी बच्चे जो है सीधा मैथ का क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए स्टार्ट कर देता है, वो थ्योरी पे ध्यान नहीं देते हैं और ठीक है, और ना ही बेसिक कॉन्सेप्ट समझने में अपना समय लगाते हैं। कहीं पे बच्चों का काफ़ी ज़्यादा लॉस हो जाता है। आप सबसे पहले क्या कीजिए, थ्योरी को समझिए, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है मैथ का थ्योरी पढ़ना, ठीक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। उसके बाद कॉन्सेप्ट को समझिए। एक बार अगर आपको थ्योरी कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो ट्रस्ट मी मैथमेटिक्स जैसा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट आपको कोई नहीं लगेगा, ठीक है। तो ये है थ्योरी, थ्योरी क्लासेस। उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस भी साथ में करेंगे, प्रीवियस क्वेश्चन, स्टैंडर्ड क्वेश्चन, ठीक है। और ये लो लेवल से हाई लेवल के क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं Types Of Number क्या होता है। नंबर को हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, संख्या, ठीक है। नंबर को हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, संख्या बोलते हैं। नंबर सबसे पहले देखिए नेचुरल नंबर क्या होता है।
नेचुरल नंबर जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं प्राकृतिक संख्या, एकदम आराम से हम लोग पढ़ेंगे, एकदम बेसिक से सीखेंगे, ठीक है। नेचुरल नंबर किसको बोलता है? प्राकृतिक संख्या को। जैसे, और ये स्टार्ट होता है वन से, one two three four five dot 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 dot, ये जाता है इन्फिनिटी तक, ठीक है। उसके बाद होल नंबर क्या होता है? होल नंबर को हिंदी में बोलते हैं पूर्ण संख्या। ये स्टार्ट होता है जीरो से, ठीक है, zero one two three four five dot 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 dot, इस तरह से जाता है ये इन्फिनिटी तक, ठीक है। आप एक चीज़ देख सक-, देख रहे हैं यहाँ पे, ये सारा जो न-, जो पार्ट है ये इसमें भी होल नंबर भी है। इसका मतलब ये हुआ क्या, जितना भी नेचुरल नंबर है सारा होल नंबर है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव में, इसको आप ध्यान से देखिएगा। जितना भी नेचुरल नंबर है, जितना भी नेचुरल नंबर है, ठीक है, वो सारा किसके अंदर आता है, वो सारा होल नंबर के अंदर, अंदर आता है, ठीक है, सब होल नंबर के अंदर आता है। लेकिन अगर होल नंबर के बारे में पूछा जाए तो क्या है, जीरो एक ऐसा होल नंबर है, ठीक है, जीरो एक ऐसा होल नंबर है जो कि नेचुरल नंबर नहीं है, ये आप याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद हम लोग सीखेंगे integers क्या होता है। integers ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बच्चों को पता नहीं चलता है कि integers होता क्या है। देखिए integers दो तरह का होता है, एक होता है positive integers, एक होता है नेगेटिव integers, ठीक है। positive integers जैसे हो गया आपको मान लीजिए five six seven two hundred two fifty, ठीक है, ये सब में देखिए प्लस का साइन है, ये सब में क्या है प्लस का साइन है, तो ये सब हो गया positive integers. नेगेटिव integers का बात करें हम लोग तो नेगेटिव integers जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, जैसे minus five, minus seven, minus eighteen, minus two hundred, इसमें जो नेगेटिव साइन लगा हुआ है ये हुआ क्या आपको नेगेटिव integers, ठीक है। और याद रखिएगा जीरो भी क्या है integers है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। क्या जीरो integers है? तो हाँ जीरो integers है। जितना भी नेचुरल नंबर है देखिए सारा क्या integers है, जितना भी होल नंबर है सारा क्या है integers है, ठीक है। आपको क्लियर हो रहा है। आप अगर आपको याद होगा तो नंबर लाइन भी हम लोग पढ़े थे integers को नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करने का, ठीक है। इस तरह से हम लोग लाइन खींचते थे, यहाँ पे होता था जीरो, फिर इधर होता था वन, इधर होता था टू, यहाँ थ्री, और इधर हम लोग जाते थे minus one, minus two, minus three. तो ये सब क्या integers है, ये देखिए नेगेटिव integers, ये positive integers, ठीक है। तो इस तरह से आई होप आपको integers समझ में आया हो, ठीक है। और नहीं समझ में आ रहा वीडियो को आप दोबारा एक बार रिप्ले करके देख लीजिए, और फिर भी नहीं समझ में आ रहा तो आप कमेंट करके बताइए, ठीक है। अब, अब देखिए इवन नंबर क्या होता है। इवन नंबर क्या है, जिसको हम लोग बोलते हैं सम संख्या, ठीक है। हिंदी में क्या बोला जाता है, सम संख्या। इवन नंबर हो गया जैसे two four six eight ten twelve, इस तरह से जाता है, ठीक है। The number which is divisible by two is called even number. ऐसा नंबर जो कि दो से डिवाइड हो जाए पूरा पूरी, उसको हम लोग बोलेंगे इवन नंबर। क्लियर है गाइस, समझ में आपको इवन नंबर किसको बोलते हैं? अच्छा, इवन नंबर के लास्ट में आपको जो है क्या क्या रहेगा, इवन नंबर के लास्ट में आपको रहेगा जीरो टू टू, उसके बाद आपका फोर, सिक्स, एट, ये लास्ट में रहता है इवन नंबर का। एग्जाम्पल के लिए जैसे एक नंबर लेते हैं two eight six seven nine और यहाँ हो गया सिक्स। आपसे पूछेगा क्वेश्चन ये इवन या ऑड नंबर है, तो आपको सिर्फ लास्ट नंबर देखना है। ये क्या है, सिक्स, सिक्स क्या है, इवन नंबर है, तो ये हो जाएगा इवन नंबर। क्लियर है आपको, समझ में आ रहा है? ये सारा कुछ देखिए क्लियर होना चाहिए बेसिक्स, क्योंकि क्वेश्चंस बनता है यहाँ से कि फाइव कंटिन्यूस इवन नंबर का, कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर का एवरेज निकालिए, सम निकालिए, मल्टीप्लाई निकालिए, तो आपको जब पता ही नहीं रहेगा कि इवन नंबर क्या होता है तो आपको ऐसे कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। इसलिए बेसिक्स को पहले अच्छे से ध्यान दीजिए, थ्योरी को अच्छे से समझिए, कॉन्सेप्ट को समझिए, उसके बाद मैथ जो है बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा आपको। उसके बाद आता है ऑड नंबर। ऑड नंबर क्या होता है, तो सिंपल है, वन थ्री फाइव, ठीक है, सेवन नाइन एलेवन, इस तरह से जो जाता है उसको बोलते हैं हम लोग क्या, ऑड नंबर। ऑड नंबर क्या होता है, टू से डिविजिबल नहीं होता है, क्लियर है। जैसे मान लीजिए एक नंबर है two three five six seven, अब से पूछेगा कि ये नंबर इवन है या ऑड है, तो आपको लास्ट डिजिट देखना है। लास्ट डिजिट क्या है, सेवन है, इसका मतलब ये क्या है, ऑड नंबर है, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको? आई होप आपको समझ में आ रहा होगा गाइस। उसके बाद देखिए इससे भी सबसे इंपॉर्टेंट टर्म क्या है, इससे भी सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है prime number, जो कि यहाँ से क्वेश्चन बनता है और आपको ये पता होना चाहिए prime number किसको बोलते हैं, ठीक है। ये तो आप अच्छे से समझिएगा, वीडियो को धीरे धीरे करके देखिए, मैं बहुत ही अच्छे से इसको समझाऊंगा। ये टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। A number greater than one, ठीक है, क्या बोला, a number greater than one having exactly two factors, ठीक है, यहाँ पे आप ध्यान दीजिए टू फैक्टर्स, ठीक है, नेमली यहाँ पे वन होगा, वन एंड इटसेल्फ, ठीक है, इज कॉल्ड prime number. ये मतलब ये हुआ कि वन से ग्रेटर, वन से जो है ना ग्रेटर ही होना चाहिए नंबर, हमेशा वन से बड़ा होना चाहिए, क्योंकि वन ना तो prime number है ना तो composite number है, ठीक है। तो वन से बड़ा हो और उसका टू फैक्टर हो, ज़्यादा कोई फैक्टर नहीं है, एक क्या है, एक वन है और एक खुद है, इटसेल्फ खुद है, ठीक है। एग्जाम्पल से समझते हैं, एग्जाम्पल से आपको ज़्यादा डाउट क्लियर होगा। जैसे मान लीजिए एक नंबर लेते हैं हम लोग फिफ्टीन, एक नंबर है आपको नाइनटीन, ठीक है। देखिए फिफ्टीन का पहले देखिए फैक्टर्स कौन का है, एक है, थ्री है, फाइव है और ये फिफ्टीन है। मतलब फिफ्टीन किससे डिवाइड होगा, वन से होगा, थ्री से होगा, फाइव से होगा और खुद फिफ्टीन से होगा। तो इसका मतलब इसका फैक्टर क्या है, टू से तो ज़्यादा है, लेकिन हम लोग को यहाँ पे क्या डेफिनेशन में बोला कि इसका टू फैक्टर हो, तो ये prime number नहीं हो सकता है, ठीक है, ये prime number नहीं है। अच्छा ये नाइनटीन का देखते हैं, तो नाइनटीन में देखिए वन है प्राइम, इसका डिविजिबल ये वन से डिवाइड होता है और खुद नाइनटीन से होता है, यानी कि वन एंड इट सेल्फ। तो इसका देखिए टू फैक्टर है, इसका सिर्फ टू ही फैक्टर है, ठीक है। डेफिनेशन में मैच, डेफिनेशन के हिसाब से इसका ये क्या हुआ, ये prime number हुआ। समझ में आपको? 19 क्या है, prime number हुआ। उसी तरह से एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे मान लीजिए आप लेते हैं 20 का और यहाँ पे हो गया 23 का। 20 कैसे कैसे डिविजिबल है, टू से है, फोर से है, फाइव से है, टेन से है और खुद ट्वेंटी से है। और ट्वेंटी थ्री किससे डिविजिबल है, वन से और ट्वेंटी थ्री से। तो अब देखिए ये किस कितने, इसका कितना सारा फैक्टर हो गया, one two three four five, तो इसका फाइव फैक्टर हो गया। तो डिफिनेशन के हिसाब से तो ये मैच नहीं हुआ, यहाँ बोला एग्जैक्टली टू फैक्टर्स, तो इसका मतलब ये prime number नहीं है। और ये देखिए इसमें इसका कितना फैक्टर है, टू है, एक वन एक ट्वेंटी थ्री, तो इसका मतलब ट्वेंटी थ्री क्या है, prime number है। समझ में आ रहा है आपको? आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, बहुत ही ईजी कॉन्सेप्ट है। अब यहाँ से क्वेश्चन कैसा बनता है, अगर हम लोग बेसिक क्वेश्चंस का बात करें तो बेसिक क्वेश्चन आपसे ये पूछेगा, बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछेगा क्या कि prime number को कैसे फाइंड करते हैं, कोई भी नंबर को prime number कैसे पता करते हैं कि ये नंबर प्राइम है या नहीं है। उसके बाद पूछेगा आपको कि वन से लेकर वन से लेकर हंड्रेड तक कितना सारा prime number का है और कौन कौन सा prime number है, ठीक है। या फिर आपसे पूछ लेगा कि वन से लेकर फिफ्टी तक कितना सारा prime number है या कौन कौन prime number है, तो इसको हम लोग फाइंड करेंगे। तो ठीक है, एक मेथड हम लोग अभी एक मेथड देखते हैं जिससे हम लोग को ये पता चलेगा कि कैसे आप prime number को फाइंड कर सकते हैं, पता कर सकते हैं। ये मेथड आपको सीखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कई बार क्वेश्चंस बहुत डिफिकल्ट बना के पूछ लिया जाता है। जैसे आपसे पूछ लेगा कि थ्री हंड्रेड, थ्री फिफ्टी से लेकर थ्री फिफ्टी से लेकर टू फिफ्टी, फोर फिफ्टी के बीच में कितना सारा prime number है, या थ्री सेवेंटी से लेकर थ्री नाइन्टी के बीच कितना सारा prime number है। इसको अगर आपको पता होगा मेथड की कैसे इसको फाइंड करते हैं तो आप बहुत ही आसानी से इसको फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग मेथड सीखते हैं। देखिए बहुत सिंपल सा मेथड है क्या, सबसे पहले क्या करना है कि आपको काउंटिंग लिख देना है वन से लेकर हंड्रेड तक, चाहे आप फिफ्टी तक, पहले हम लोग फिफ्टी तक पता करते हैं क्योंकि मेथड तो सेम होगा, तो फिफ्टी तक देखते हैं। वन से लेकर थ्री तक आप इस तरह से करके जो है काउंटिंग लिख दीजिए, ठीक है, एकदम आसानी से काउंटिंग लिख दीजिए। तो देखिए इस तरह से आपने क्या किया, हम लोगों ने वन से लेकर फिफ्टी तक काउंटिंग लिख दिया, एकदम सिंपल है, ये आप लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए क्या करना है, वन को तो सबसे पहले हटाइए क्योंकि वन जो है हम लोग का ना तो prime number है ना तो composite number है, तो इसको हम लोग यहाँ से डिलीट मारते हैं। अब आया टू, तो टू क्या है हम लोग का prime number है, तो इसको हम लोग ऐसे करके घेर दिए गोल। अब टू से जो भी नंबर डिविजिबल होगा उसको हम लोग क्रॉस करेंगे। तो आप जानते हैं कि जितना भी इवन नंबर है, तो जितना भी दो से डिविजिबल वाला नंबर है, यानी कि जितना भी इवन नंबर है वो तो सब क्रॉस हो जाएगा, ठीक है। उसको सब हम लोग को जस्ट क्रॉस कर देना सिंपल। जैसे मान लीजिए ये फोर क्या इवन है, ये टू से डिवाइड हो जाएगा, ये सिक्स भी टू से डिवाइड हो जाएगा, ये एट टू से डिवाइड हो जाएगा, ये टेन टू से डिवाइड हो जाएगा। जितना भी इवन नंबर है इसको जो है क्रॉस कर देना हम लोग को, ठीक है।
देखिए तो जितना भी इवन नंबर था उसको सब लोगों को आ, क्या क्या सबको हम लोगों ने क्रॉस कर दिया, क्योंकि ये सारे नंबर टू से डिविजिबल है। क्या मतलब वन से डिविजिबल है, टू से डिविजिबल है और खुद से डिविजिबल है, तो ये इवन prime number नहीं हुआ ये, ठीक है। उसके बाद थ्री है, थ्री क्या है, prime number है, तो थ्री को हम लोग क्या करेंगे, इसको सर्कल करेंगे, इसको घेरेंगे। अब आगे जो भी थ्री से डिविजिबल है उसको क्रॉस करेंगे, जैसे ये नाइन थ्री से डिविजिबल है, इसको क्रॉस किए। उसके बाद ये फिफ्टीन थ्री से डिविजिबल है, इसको क्रॉस किए। फिर ये ट्वेंटी वन थ्री से डिविजिबल है, इसको क्रॉस किए। फिर ट्वेंटी सेवन थ्री से डिविजिबल है तो इसको क्रॉस कर दिए। उसके बाद थर्टी थ्री भी थ्री से डिविजिबल है, क्रॉस कर दिए। थर्टी नाइन थ्री से डिविजिबल है, क्रॉस कर दिए। फोर्टी फाइव थ्री से डिविजिबल है, इसको क्रॉस कर दिए। उसके बाद देखिए अब ऐसा कोई नंबर नहीं जो थ्री से डिविजिबल है और उसको बचाओ। उसके बाद आता है फाइव, फाइव भी हम लोग का prime number है। अब आगे जाएंगे और देखेंगे फाइव से कौन ऐसा नंबर बचा हुआ है जो कि फाइव से डिविजिबल होता है। तो देखिए ट्वेंटी फाइव एक ऐसा नंबर है जो फाइव से डिविजिबल होता है, उसको क्रॉस करेंगे। फिर थर्टी फाइव भी फाइव से डिविजिबल है, क्रॉस कर देंगे, ठीक है। उसके बाद आया सेवन, तो सेवन को गोल करेंगे क्योंकि ये prime number है और से और जो भी नंबर सेवन से डिविजिबल है उसको क्रॉस करेंगे। तो यहाँ पे एक, एक ही ऐसा नंबर है जो कि सेवन से डिविजिबल है, वो है फोर्टी नाइन, तो उसको क्रॉस करेंगे। उसके बाद जो जो बच गया है उसको हम लोग क्या करेंगे, गोल करेंगे। तो देखिए क्या क्या बच गया हम लोग को, एलेवन ये prime number है, थर्टीन क्या prime number है, जो बच गया वो prime number है आपका, सेवनटीन prime number है, नाइनटीन prime number है, उसके बाद ट्वेंटी थ्री भी prime number है, उसके बाद ट्वेंटी नाइन prime number है, थर्टी वन prime number है, ठीक है, और फिर यहाँ पे थर्टी सेवन prime number है, फोर्टी वन भी देखिए prime number है, किसी से डिविजिबल नहीं है, वन और एट सेल्फ है, फोर्टी थ्री भी डिविजिबल है, मतलब वन एंड एट सेल्फ यानी कि prime number है, और ये फोर्टी सेवन भी prime number है। तो ये सारा जो भी बचा हुआ है ये prime number है। देखिए ये टू, इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ, ठीक है, ये सेवन, उसके बाद ये एलेवन भी prime number है, ठीक है, और ये थर्टीन prime number है, सेवनटीन prime number है, नाइनटीन है prime number. तो ये सारा जो भी हाईलाइट किया हुआ है मैंने, ये सारा क्या है, prime number है। किसके किसके बीच में, वन से लेके फिफ्टी के बीच में। तो टोटल ऐसा फिफ्टीन नंबर है जो कि prime number है, ठीक है। टोटल फिफ्टीन ऐसा नंबर है जो कि prime number है, तो ये आपको डायरेक्ट याद रखना है। और क्वेश्चन में वन से हंड्रेड के बीच में पूछेगा तो आंसर मार्क कीजिएगा ट्वेंटी फाइव, यानी कि ट्वेंटी फाइव नंबर ऐसा है जो कि प्राइम है हंड्रेड वन से लेकर हंड्रेड के बीच में, ठीक है। ये डायरेक्ट आप याद रखिए। बाकी जो मेथड मैंने आपको बता दिया है कैसे इसको आप फाइंड कर सकते हैं prime number. अब कोई भी नंबर के बीच में आप आराम से इसी तरह से लिख कर क्रॉस करके, ठीक है, prime number फाइंड कर सकते हैं। और ये सारा जो नंबर है वो prime number है वन से फिफ्टी का। अब क्वेश्चन देखिए आपसे पूछा जाएगा इस तरह से एग्जाम में, इस तरह से पूछा जाएगा कि टेस्ट वेदर 191, ये जो नंबर है आपको 191।
ये नंबर प्राइम है या नहीं है ये आपसे पूछा जाएगा। इसको हम लोग पता कैसे करेंगे, इसका देखिए क्या मेथड है, बहुत ही सिंपल है। चेक करना, कोई भी नंबर दिया हुआ है, जैसे मान लीजिए नंबर दिया हुआ है, हम लोग को पता करना है कि नंबर prime number है या नहीं है। तो सबसे पहले क्या कीजिए, ये देखिए किसके स्क्वायर के करीब है। तो थर्टी का अगर हम लोग स्क्वायर करते हैं तो कितना आता है वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। फोर्टीन का स्क्वायर होता है तो कितना आता है वन नाइन्टी सिक्स। ये सब आपको याद होना चाहिए। एक वीडियो मैं आपको बनाऊंगा जिसमें कि ये बताने के लिए कि आपको टेबल कितने तक याद होना चाहिए, स्क्वायर रूट कितना याद होना चाहिए, ठीक है, उसके बाद स्क्वायर कितने का, क्यूब कितने का, ये सब आपको बेसिक जो है याद रखना चाहिए। तो ये 190 से छोटा है, ठीक है, 196 से छोटा है, इसका मतलब ये जब 14 के स्क्वायर के ये छोटा है, तो यहाँ लिखेंगे 14। 14 के अंदर जो भी prime number है उसको लिखिए, जैसे 2 है, 3 है, 5 है, 7 है और 11 है और ये 13 है, ठीक है, 13 है। अब ये देखिए कोई भी एक इसमें से इतने सारे prime number में से अगर 191 एक से भी डिवाइड हो गया है तो इसका मतलब ये prime number नहीं है, और एक से भी डिविजिबल नहीं हुआ तो इसका मतलब ये prime number है। तो चलिए चेक करते हैं। तो ये टू से डिविजिबल नहीं है, थ्री से भी नहीं है, फाइव से नहीं है, सेवन से नहीं है, अलेवन से भी नहीं है और ये थर्टीन से भी नहीं है, ठीक है, ये थर्टीन से डिविजिबल नहीं है। तो इसका मतलब ये क्या है, 191 क्या है, prime number है। ये किसी से भी डिविजिबल नहीं था तो 191 क्या है, ये prime number है। आई होप आपको मेथड समझ में आया कैसे फाइंड करते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। देखिए अब हम लोग को चेक करना है कि 221 ये वाला नंबर प्राइम है या नहीं है, तो इसको कैसे चेक करेंगे। तो ये देखिए किसके स्क्वायर के करीब है। अगर हम लोग फोर्टीन का स्क्वायर करते हैं तो कितना आता है 196। अगर हम लोग 15 का स्क्वायर करते हैं तो कितना आता है 225। इसका मतलब ये इससे छोटा है, ठीक है। तो हम लोग को लेना है 15, 15 नंबर लेना है। इसके नीचे जो भी prime number है आप लिख दीजिए, टू है, थ्री है, फाइव है, सेवन है, उसके बाद इलेवन, फिर थर्टीन। फोर्टीन नहीं होगा क्योंकि वो composite number है, ठीक है। composite number क्या होता है, देखिए composite number हम लोग सीखेंगे अभी। अब ये 221 अगर इसमें से एक भी नंबर से डिविजिबल है तो ये prime number नहीं है, और डिविजिबल नहीं है तो ये prime number है। चेक कर लेते हैं, टू से डिविजिबल नहीं है, थ्री से भी नहीं है, फाइव से भी नहीं है। अच्छा, डिविजिबल रूल के लिए इसके बाद क्लास आएगा, ठीक है, उसका आप क्लास टू देख लीजिएगा डिविजिबल रूल वाला, उसको आपको पता होना चाहिए, ठीक है। डिविजिबल रूल हम लोग सब कुछ सीखेंगे। देखिए इसके लिए मैंने ऑलरेडी तैयार कर चुका है पीडीएफ, आप क्लास थ्री जरूर देखिएगा, डिविजिबल रूल आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये ना तो थ्री से टू से डिविजिबल है, ना थ्री से, ना फाइव से, और ना ही सेवन से, ना इलेवन से, थर्टीन से ही डिविजिबल है। इसको हम लोग चेक करते हैं, डिवाइड देखें, देखिए थर्टीन से दिए तो ये वन बार में गया, यहाँ पे माइनस किए तो 91 आया, ये 17 बार में गया, इसका मतलब ये 13 से डिवाइड हो गया, 13 से डिवाइड हो गया, इसका मतलब ये prime number नहीं है, सॉरी ये हाँ इसका ये prime number नहीं है, ठीक है। ये है composite number, क्योंकि इसका फैक्टर कौन कौन है, इसका फैक्टर देखिए 13 तो है ही, एक एक है, दूसरा 13 है, उसके लिए 17 डिवाइड हो जाएगा, तो ये इसका ये composite number, ये prime number नहीं है। इस तरह से हम लोग पता करते हैं, ठीक है। अब आपके लिए क्वेश्चन है, आप मुझे कमेंट में बताइए 129 और 97 ये दोनों composite number है या prime number है, कमेंट करके बताइए आप सॉल्व करके, ठीक है। उसके बाद देखिए composite number क्या होता है, तो नंबर ग्रेटर देन वन जो कि वन से बड़ा है, which is which are not prime, जो प्राइम नहीं है वो क्या है, composite number है। जैसे एग्जांपल देखिए, मान लीजिए फोर है, ये वन से ग्रेटर है और ये prime number नहीं है, तो क्या हुआ, composite number है, क्योंकि इसका जो है फैक्टर क्या है, वन है, टू है और खुद फोर है, तो ये दो से ज़्यादा फैक्टर हो गया ना इसका। और हम लोग prime number के बारे में क्या जानते हैं, जिसका एग्जैक्टली टू फैक्टर्स हो, तो ये prime number नहीं है, composite number है। समझ में आया आपको? I hope आपको क्लियर हुआ होगा ये prime number और ये composite number. अब देखिए आपके लिए कुछ कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स हैं जो कि आपको डायरेक्ट इस टॉपिक से पूछा जाता है, ठीक है ना। सबसे पहला है क्या है, one. One is neither prime nor composite, ये आप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप याद रखिएगा। वन एक ऐसा नंबर है जो ना तो प्राइम है ना तो कॉम्पोजिट है। उसके बाद है two, two is the only even number which is prime, ठीक है। टू टू ही एक ऐसा इवन नंबर है जो कि prime number है, बाकी इसके बाद जो भी इवन नंबर होगा वो प्राइम नहीं composite number होगा, ठीक है। और सबसे smallest even number prime number कौन है, वो भी टू ही आएगा। अब देखिए को प्राइम क्या होता है, को प्राइम क्या होता है, ये वाला कॉन्सेप्ट आपको समझना बहुत जरूरी है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है। Two natural numbers A and B, मान लीजिए दो नेचुरल नंबर है ए एंड बी, ठीक है, दो natural number A and B, मान लीजिए कोई भी नंबर है सेवन या एट, यहाँ पे ले लेते हैं, एक सेवन है और एक मान लीजिए नाइन है, ये दो नेचुरल नंबर है एग्जाम्पल के लिए। Are said to be co prime if their HCF is one, जिसका एच सी एफ वन होना चाहिए। तो देखिए इसका एच सी एफ क्या है, इसका एच सी एफ वन है। एच सी एफ हम लोग जल्दी सीखेंगे। एच सी एफ मतलब ऐसा हुआ कि ये दोनों नंबर सिर्फ वन से ही डिवाइड होगा, ये दोनों एक ऐसा नंबर है जो सिर्फ वन से डिवाइड होगा और किसी से नहीं होगा, ठीक है। तो जैसे देखिए टू थ्री, टू थ्री क्या है, को प्राइम है क्योंकि इसका एच सी एफ वन है। फोर फाइव क्या है, को प्राइम है क्योंकि इसका एच सी एफ वन है। सेवन नाइन क्या है, को प्राइम है क्योंकि इसका एच सी एफ वन है। एट इलेवन क्या है, को प्राइम है, इसका एच सी एफ वन है। अगर हम लोग देखा जाए, मान लीजिए फोर और सिक्सटीन लेते हैं, तो देखिए इसका एच सी एफ क्या है, इसका एच सी एफ है आपको फोर, तो ये को प्राइम नहीं कहलाएगा, ठीक है। प्राइम वो नंबर कहलाता है जिसका एच सी एफ वन होता है। आई होप आपको ये वाला जो लेक्चर है, ये वाला जो क्लास है पसंद आया हो और बहुत ही बेसिक से हम लोग स्टार्ट किए हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो मुझे कॉन्फिडेंस मिलेगा, ठीक है। और लाइक कीजिए वीडियो को, लाइक और शेयर कीजिए दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा, मुझे, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और भी मैं आपके लिए एकदम बेसिक से हम लोग मैथ सीखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई भी डरता हो मैथ से, कितना भी वीक स्टूडेंट हो, उसका मैथ अच्छा ही हो जाएगा, ठीक है। एकदम बेसिक सीखेंगे हम लोग। तो वीडियो को ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching this video. God bless you all.